हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिभा, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं KachcheAamKiKhattiMeethiCandy की रेसिपी, जिसे आप महीनों स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कच्चे आम की कैंडी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कच्चे आम लिए हैं, जिन्हें पानी से अच्छे से धो लिया है। कैंडी बनाने के लिए आपको जिस तरह के आमों को लेना है, ध्यान रखिए उसमें अच्छी खासी क्वांटिटी में पल्प होना चाहिए, यानी कि इसकी जो गुठली है वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, पल्प ज़्यादा होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे कि आमों को ऐसे छील लेंगे। इसके बाद इस तरह से गुठली से टच करते हुए हमें इसे ऐसे काटना है, क्योंकि हमें इसे लंबा लंबा काटना है। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी सारा पल्प है। इसके बाद हमने इसे इस तरह से कट कर लिया है। तो लंबे लंबे पीसेज में आपको इसे कट करना है। अब हम क्या करेंगे कि गैस में हमने एक बर्तन में पानी रखा है। जैसे ही पानी में बॉयल आ जाएगा, ये जो आम हमने लंबे लंबे काटे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें हमें सिर्फ दो मिनट तक ही पकाना है। ध्यान रखें, दो मिनट से हमें ज़्यादा इसे बिल्कुल भी नहीं पकाना है। आम को गलाना नहीं है, बस इसे हल्का सा पकाना है। ये देखिए, दो मिनट के बाद हमने गैस बंद कर दी और इस तरह से इसे छलनी में निकाल लिया है। और जब ये हल्का गर्म ही होगा तो हम इसमें डाल देंगे चीनी। यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी चीनी ली है। हाथ से नहीं मिक्स करेंगे जिससे कि आम टूटे नहीं, बस इसे इस तरह से आपको मिक्स करना है। गरम-गरम आमों के ही ऊपर आपको चीनी डालनी है इसमें। और इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, ढक कर के इसे छोड़ दीजिए कम से कम ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए। ये देखिए, चौबीस घंटे बाद में इसे खोल के देख रहे हो, आप देख सकते हैं जो भी चीनी हमने इसमें डाली थी वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और जो भी चाशनी है वो कच्चे आम के अंदर अच्छे से चली गई है। तो, तो अब हमने यहाँ पर एक थाली ली हुई है और ये जो आम की कैंडी है उसे हम ऐसे निकाल लेंगे। चाशनी को हमें नहीं निकालना है। चाशनी जितनी ज़्यादा आप ऐसे थोड़ा सा हिला दीजिए ताकि चाशनी जो है बाउल में ही रह जाए। और एक एक करके ये कैंडी आपको इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पे रख देना है। ये देखिए, इस तरह से हमने कैंडी को ऐसे सेट कर दिया है। आप चाहें तो छोटे पीसेज में कट कर सकते थे, मैंने इसे थोड़ा सा बड़े-बड़े लंबे-लंबे पीसेज में कट किया है। अब हमें इसे धूप में रखना है, चार से पाँच घंटे के लिए आपको धूप में रखना है। चाहें तो आप इसके ऊपर कोई मलमल का कपड़ा वगैरह भी डाल सकते हैं जिससे कि धूल मिट्टी इसमें नहीं जाए। ये जो चाशनी बची है उसे फेंकना नहीं है, आप उसे शिकंजी बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। और यहाँ पर ये देखिए, चार पाँच घंटे बाद हमारी जो कैंडी है वो हल्की सी ड्राई हो गई है। हमें इसे पूरी तरह से बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से कैंडी को ऐसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये दूसरी प्लेट में निकाल लिया है क्योंकि उसमें थोड़ी सी चाशनी लगी थी। तो ऐसे दूसरी प्लेट में निकालने के बाद आप चाहें तो इसे ऐसे ही यूज कर सकते हैं, चाहें तो इसे में थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर या चाट मसाला पाउडर डाल सकते हैं, बट मैं मीठी कैंडी बना रही हूँ। तो हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा शुगर पाउडर यानी कि चीनी को मिक्सी में पीस लीजिए, वो आपको डालना है। इससे ना ये देखने में भी बहुत अच्छी लगेगी और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ जाएगा। देखिए ऐसे ऊपर से चीनी कोट कर देनी है और ये जो कैंडी है वो बन के तैयार है। इसे आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। किसी एयर टाइट कंटेनर में भर करके आप फ्रिज में रख लीजिए और महीनों तक आप इसे खा सकते हैं। जब भी आपका कुछ खट्टा मीठा खाने का मन करे इसे खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो बनाना भी बहुत आसान है, सिंपल सी रेसिपी है, ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ।